सुप्रभात बच्चों, कक्षा चौथी, विषय हिंदी, उपविषय पाठ पाँच, सरला की सूच। तो बेटा सबसे पहले हम करेंगे अभ्यास कार्य। और अभ्यास कार्य में देखिए सबसे पहले यहाँ कुछ कठिन शब्द दिए गए हैं, इन्हें पढ़ते हैं। पहला शब्द है कैंची, दूसरा शब्द है तंग, तीसरा शब्द है परेशान, चौथा शब्द है पंचायत, पांचवा शब्द है पत्थर, छठा शब्द है कीमती, सातवां शब्द है पथरीली, आठवां शब्द है जुगाड़, नौवां शब्द है चतुराई और दसवां शब्द है बेटा कमाल। तो यहाँ पर ये जो कठिन शब्द दिए थे हमने इनका भी उच्चारण कर लिया। अब चलिए मौखिक प्रश्नों के उत्तर को जानते हैं। चलिए बेटा सबसे पहले मौखिक प्रश्न को जानते हैं। क दिया गया है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ कुछ प्रश्न दिए गए हैं और हमें इनके उत्तर लिखने हैं, बताने हैं। चलिए पहला प्रश्न देखिए दिया गया है, लोग सोहन लाल से क्यों तंग आ गए थे? प्रश्न पूछता है कि लोग सोहन लाल से क्यों तंग आ गए थे? तो बेटा इसका उत्तर है, लोग सोहन लाल से तंग आ गए क्योंकि सोहन लाल गलती से बाल के साथ कान भी काट देता है। लोग क्यों तंग आ गए थे? क्योंकि सोहन लाल गलती से बाल के साथ कान भी काट देता है, इसलिए लोग सोहन लाल से तंग आ गए थे। चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं। प्रश्न दो, सरला ने सोहन लाल को सरपंच के पास जाने की सलाह क्यों दी? प्रश्नवाचक चिन्ह। प्रश्न कहता है कि सरला ने सोहन लाल को सरपंच के पास जाने की सलाह क्यों दी? तो बेटा इसका उत्तर है, सरला ने सोहन लाल को सरपंच के पास जाने की सलाह दी क्योंकि सोहन लाल गरीब हो गया था और वह बहुत परेशान रहने लगा था, है ना। इसका उत्तर है कि सरला ने सोहन लाल को सरपंच के पास जाने की सलाह दी क्योंकि सोहनलाल गरीब हो गया था और वह बहुत परेशान रहने लगा था। प्रश्न तीन देखिए, जमीन देखकर दोनों क्यों परेशान हो गए? प्रश्न पूछता है कि जमीन देखकर दोनों क्यों परेशान हो गए? तो बेटा इसका उत्तर है, जमीन देखकर दोनों परेशान हो गए क्योंकि सारी जमीन बंजर थी और पत्थरों से भरी पड़ी थी। एक बार फिर से दोहराते हैं कि जमीन देखकर दोनों परेशान हो गए क्योंकि सारी जमीन बंजर थी और पत्थरों से भरी पड़ी थी।
प्रश्न चार, चोर कहाँ छुप गए थे? तो बेटा इसका उत्तर है, चोर झाड़ियों के पीछे छुप गए थे। एक बार फिर से दोहराते हैं, चोर कहाँ छुप गए थे? चोर झाड़ियों के पीछे छुप गए थे। तो देखिए बेटा, इस प्रकार से हमने मौखिक प्रश्नों के उत्तर को जान लिया। अब चलिए लिखित प्रश्नों के उत्तर को जानते हैं। ख देखिए, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। बेटा प्रश्न एक देखिए, सोहनलाल क्या काम करता था? प्रश्न पूछता है कि सोहनलाल क्या काम करता था? तो बेटा इसका उत्तर है, तो बेटा इसका उत्तर है सोहनलाल बाल काटने का काम करता था। सोहनलाल क्या काम करता था? सोहनलाल बाल काटने का काम करता था। चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं। प्रश्न दो, सोहनलाल क्यों परेशान रहने लगा? सोहनलाल क्यों परेशान रहने लगा? तो बेटा इसका उत्तर है, सोहनलाल के पास कोई बाल कटवाने नहीं आता था, इसलिए वह गरीब हो गया और परेशान भी रहने लगा। बेटा इसका उत्तर है, सोहनलाल के पास कोई बाल कटवाने नहीं आता था, इसलिए वह गरीब हो गया और परेशान भी रहने लगा। प्रश्न तीन देखिए, दिया गया है, सरला ने क्या तरकीब सुझाई? प्रश्न पूछता है कि सरला ने क्या तरकीब सुझाई? तो बेटा इसका उत्तर है, सरला ने दबा हुआ सोना ढूँढने की तरकीब सुझाई। इसका उत्तर है, सरला ने दबा हुआ सोना ढूँढने की तरकीब सुझाई। अगला प्रश्न देखते हैं बेटा। प्रश्न चार, सभी चोर खुशी से क्यों उछल पड़े? प्रश्न, सभी चोर खुशी से उछल पड़े क्योंकि चोरों ने सरला की कहानी को सच मान लिया था। एक बार फिर से दोहराते बेटा कि सभी चोर खुशी से क्यों उछल पड़े? क्योंकि सभी चोर खुशी से उछल पड़े क्योंकि चोरों ने सरला की कहानी को सच मान लिया था। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न पाँच बेटा, चोरों ने रात भर खेत को क्यों खोदा? प्रश्न पाँच में पूछा जा रहा है कि चोरों ने रात भर खेत को क्यों खोदा? तो इसका उत्तर जानते हैं।
चोरों ने रात भर खेत को खोदा क्योंकि वे दबे हुए सोने को प्राप्त करना चाहते थे। एक बार फिर से दोहराते हैं, चोरों ने रात भर खेत को क्यों खोदा? तो इसका उत्तर है, चोरों ने रात भर खेत को खोदा क्योंकि वे दबे हुए सोने को प्राप्त करना चाहते थे। चलिए बेटा, इसके आगे करते हैं। ग, किसने किससे कहा? नंबर एक, पता नहीं सासू माँ ने सोना कहाँ दबा दिया। पता नहीं सासू माँ ने सोना कहाँ दबा दिया। तो बेटा, किसने कहा? सरला ने कहा। किससे कहा? सोहनलाल से कहा। चलिए, नंबर दो, सोना कल निकाल लेंगे। सोना कल निकाल लेंगे, किसने कहा और किससे कहा? चलिए जानते हैं। तो बेटा किसने कहा? सोहनलाल ने कहा कि सोना कल निकाल लेंगे। और किससे कहा? सरला से कहा। चलिए आगे करते हैं। नंबर तीन, हाय राम, अब क्या करें, इस जमीन को खोदते खोदते तो उम्र बीत जाएगी। नंबर तीन भी कहा जा रहा है कि हाय राम, अब क्या करें, इस जमीन को खोदते खोदते तो उम्र बीत जाएगी। तो बेटा इसे किसने कहा और किससे कहा? चलिए जानते हैं। किसने कहा? सोहनलाल ने। सोहनलाल ने कहा कि हाय राम, अब क्या करें, इस जमीन को खोदते खोदते तो उम्र बीत जाएगी। और किससे कहा बेटा? सरला से कहा। देखिए इस प्रकार से हमने इस प्रश्न के उत्तर को भी जान लिया। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। घ देखिए, पाठ के आधार पर खाली स्थान भरिए। नंबर एक, सोहनलाल एक खाली स्थान तरह का नाई था। तो बेटा इसमें हमने लिखा है खास। सोहनलाल एक खास तरह का नाई था। नंबर दो, जमीन देखते ही उनका खाली स्थान बैठ गया। तो इसका उत्तर है जमीन देखते ही उनका दिल बैठ गया। नंबर तीन, उनकी आंखों के सामने तो खाली स्थान चमक रहा था। तो यहाँ पे लिख दिया मैंने बेटा सोना। उनकी आंखों के सामने तो सोना चमक रहा था। नंबर चार, उसने सोहनलाल को खाली स्थान समझा दी। तो यहाँ लिखेंगे बेटा तरकीब। देखिए मैंने लिख दिया है, उसने सोहनलाल को तरकीब समझा दी। तो देखिए इस प्रश्न के उत्तर को भी हमने जान लिया।
मूल्य परक प्रश्न, वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन बेटा पूछा जा रहा है आप। देखिए बेटा, प्रश्न दिया गया है कि हमें बिना सोचे समझे कोई काम क्यों नहीं करना चाहिए, चर्चा कीजिए। तो बेटा इसका उत्तर है कि हमें बिना सोचे समझे कोई काम नहीं करना चाहिए क्योंकि हमारा अपना काम बिगड़ जाता है, हमें पश्चाताप होता है, हम लोगों की हंसी का पात्र बन जाते हैं। तो इसलिए आपको भी बेटा बिना सोचे समझे कोई काम नहीं करना चाहिए। भाषा की बात में देखिए बेटा, उपवन शब्द में वन से पहले उप लगा है। उपवन शब्द में वन से पहले उप लगा है। ऐसा शब्दांश जो किसी शब्द से पहले लगकर उसका अर्थ बदल दे उसे उपसर्ग कहते हैं, जैसे अपधन मान, अपमान। बेटा उपसर्ग किसे कहते हैं? ऐसा शब्दांश जो किसी शब्द से पहले लगकर उसके अर्थ को बदल दे उसे उपसर्ग कहते हैं। देखिए यहाँ पर कुछ उदाहरण भी दिए गए हैं। क देखिए, उप उपसर्ग लगाकर नए शब्द बनाइए। उपधन कार, नंबर एक दिया गया है उपधन कार, तो शब्द बन गया उपकार। नंबर दो, उपधन नाम बन जाएगा उपनाम। नंबर तीन, उपधन राष्ट्रपति, तो इसे जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? उपराष्ट्रपति। नंबर चार, उपधन हार, इसे जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा? उपहार। देखिए बेटा, हमने उप उपसर्ग लगाकर कुछ नए शब्द बना लिए, जैसे उपकार, उपनाम, उपराष्ट्रपति, उपहार। चलिए आगे करते हैं। ख, नीचे दिए गए उपसर्गों से दो दो नए शब्द बनाइए। देखिए बेटा, यहाँ कुछ उपसर्ग दिए गए हैं और हमें इनसे दो दो नए शब्द बनाने थे। देखिए मैंने बना लिए हैं। नंबर एक, अनु। अनु से एक शब्द यहाँ बना हुआ है अनुकूल, और मैंने बनाया अनुरूप। दूसरा शब्द बनाया अनुसार। नंबर दो, आ उपसर्ग से हमें नया शब्द बनाना था। देखिए आगमन दिया गया है और यहाँ मैंने बनाया है आजीवन, आहार। आ उपसर्ग लगाकर मैंने शब्द बनाया आजीवन, आहार। नंबर तीन, सु। सु उपसर्ग से हमें नया शब्द बनाना है। यहाँ दिया गया है सुमार्ग, मैंने नया शब्द बनाया सुपुत्र, सुकर्म। चलिए आगे करते हैं।
पढ़ाई शब्द में पढ़ शब्द के बाद आई लगा है। पढ़ाई शब्द में पढ़ शब्द के बाद आई लगा है। ऐसा शब्दांश जो किसी शब्द के बाद लगकर उसका अर्थ बदल दे, उसे प्रत्यय कहते हैं। जैसे सुंदर धन ता, तो नया शब्द क्या बन गया? सुंदरता। बेटा अभी आपने उपसर्ग पढ़ा, अब देखिए यहाँ प्रत्यय बताया जा रहा है आपको कि प्रत्यय किसे कहते हैं। ऐसा शब्दांश जो किसी शब्द के बाद लगकर उसका अर्थ बदल दे, उसे प्रत्यय कहते हैं, है ना। अब चलिए यहाँ पे उदाहरण दिया गया ना, सुंदर धनता, सुंदरता। आगे देखते हैं ग। अब आप भी ता और आई प्रत्यय लगाकर नए शब्द बनाइए। बेटा अब आपको क्या करना है, यहाँ पर ता और आई प्रत्यय लगाकर नए शब्द बनाना है। देखिए मैंने बना लिया है। देखिए सरल धन ता शब्द दिया बन गया सरलता। नंबर दो महान धनता, तो क्या बन जाएगा? महानता। नंबर तीन नवीन धनता, शब्द क्या बन जाएगा? नवीनता। नंबर चार सुगम धनता, शब्द क्या बन गया? सुगमता। तो बेटा देखिए ता प्रत्यय लगाकर हमने इन शब्दों को बनाया है। अब यहाँ आई प्रत्यय लगाकर हम शब्द बनाएंगे। देखिए नंबर पाँच धुन धन आई, तो शब्द बन जाएगा धुनाई। नंबर छः पढ़ धन आई, शब्द बन जाएगा पढ़ाई। नंबर सात लिख धन आई, शब्द बन गया लिखाई। चलिए बेटा व्याख्यान संख्या एक में दिए गए गृह कार्य के हल को भी जान लेते हैं। बेटा आपको गृह कार्य दिया गया था कि अभिव्यक्ति हिंदी पाठ्य पुस्तक पाठ पाँच सरला की सूझ में आए कठिन शब्द और शब्दार्थ अपनी कॉपी में सुंदर लेख में लिखो। चलिए इस गृह कार्य के हल को भी एक बार दोहरा लेते हैं। पाठ पाँच सरला की सूझ कठिन शब्द। नंबर एक कोशिश, नंबर दो कैंची, नंबर तीन जानबूझकर, नंबर चार परेशान, नंबर पाँच सरपंच, नंबर छः पंचायत, नंबर सात मुफ्त, नंबर आठ जमीन, नंबर नौ इलाका, नंबर दस चीज, नंबर ग्यारह शक, नंबर बारह जरूर, नंबर तेरह पाँव, नंबर चौदह पत्थर, नंबर पंद्रह कीमती, नंबर सोलह पथरीली, नंबर सत्रह जुगाड़। नंबर अट्ठारह, चतुराई। नंबर उन्नीस, कमाल। नंबर बीस नंबर बीस, ट्रैक्टर। इस प्रकार से देखिए बेटा, हमने पाठ से संबंधित कठिन शब्द को भी जान लिया। अब चलिए शब्दार्थ को भी जान लेते हैं और उसकी दोहराई कर लेते हैं। शब्दार्थ, शब्द अर्थ। नंबर एक, खास तरह का। इसका अर्थ है बेटा विशेष तरह का। नंबर दो, तंग होना। इसका अर्थ है परेशान होना। नंबर तीन, चारागाह। तो इसका अर्थ है वह स्थान जहाँ पशु घास चरते हैं। नंबर चार, बंजर। बंजर का अर्थ है वह भूमि जिसमें कुछ उगता ना हो। नंबर पाँच, टोली। टोली का अर्थ है बेटा समूह। नंबर छः, तरकीब। तरकीब का अर्थ है उपाय। नंबर सात, नज़ारा। नज़ारा का अर्थ है बेटा दृश्य। नज़ारा का अर्थ है दृश्य। नंबर आठ, पथरीली। पथरीली का अर्थ है पत्थरों से भरी हुई। नंबर नौ, हल। और हल का अर्थ है बेटा खेत जोतने का औजार। तो बेटा इस प्रकार से हमने पाठ से संबंधित शब्दार्थ को भी जान लिए। तो बेटा इस प्रकार से हमने पाठ से संबंधित कठिन शब्दों को भी जान लिया और शब्द अर्थ को भी जान लिया और उनकी दोहराई भी कर ली। आशा है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।